साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से इस चैनल पर। और आज हम study करेंगे जो शेष हमारे साहित्यकार दिल्ली सल्तनत के रह गए थे उनके बारे में, यानी कि Jiauddin Barni, मलिक इसामी, फरिश्ता, अहमद सरहिंदी, इन सभी के बारे में देखना है। तो काफ़ी विस्तार से देखेंगे। जैसे कि आपने देखा होगा कि पिछली class में अमीर खुसरो के बारे में हमने बात की थी, आ, हमने हसन निज़ामी के बारे में, तो ये सारी चीज़ें हमने देखी थी लास्ट वीडियो में, तो आप उसे देख सकते हैं। और कुछ इतिहासकार साहित्यकार रह गए थे, उनको आज study करना है, तो वही ऑथेंटिक तरीका रखेंगे। और अमीर खुसरो जिनकी study करके चुके थे, तो किसी कोई प्रश्न हो लास्ट तो पूछ सकते हैं। काफ़ी सारे छात्र जुड़ चुके हैं, राजनारायण, परवीन सिद्दीकी, लोमन वर्मा। तो परवीन आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइए कि आपकी शिकायत है कि आपको लिंक या class का नोटिफिकेशन नहीं मिल पाता, तो वो आपको टेलीग्राम चैनल पर मैं जब भी class होती है आपको दे देता हूँ। संजीव कुमार जुड़ चुके हैं, वेरी गुड इवनिंग। तो काफ़ी सारे छात्र जुड़ चुके हैं और class काफ़ी इंपॉर्टेंट, बहुत महत्वपूर्ण रहेगी, क्योंकि इसमें हम Jiauddin Barni उसकी जीवनी को जानेंगे, यानी कि एक ऐसे साहित्यकार के बारे में जानेंगे जिसका शुरुआत, जिसका लालन पालन बिल्कुल महलों में बहुत अच्छे से हुआ, लेकिन बाद में उसकी मृत्यु के समय उसे चार लोग भी नसीब नहीं हुए कि उसकी अर्थी को कंधा दे सकें। तो ऐसे ही मलिक इसामी के बारे में पढ़ेंगे, जिसने अपने दादा की मृत्यु को अपने सामने देखा, उन्हें तड़पते हुए देखा, फिर वो ख़त्म हो गए, और इस वजह से वो क्या कारण थे जिस वजह से मोहम्मद बिन तुगलक से बहुत चिढ़ता था। तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं। बर्नी की भी जीवनी में देखेंगे कि मोहम्मद बिन तुगलक से क्यों परेशान था। तो आज जीवनी के साथ साथ जो साहित्य है उसकी study करनी है, तो बड़ी ऑथेंटिक रहेगी study, और जो पुस्तकों की सामान्य त्रुटियां हैं उनको साथ ही साथ तो हम देखते हुए चलते हैं। तो काफ़ी सारे छात्र जुड़ते हुए, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी class, क्योंकि साहित्य से बहुत प्रश्न आते हैं, काफ़ी सारे प्रश्न बनते हैं साहित्य से, और कॉन्सेप्चुअली चीज़ों को दिमाग पर रोकने का तरीका भी आपको यहाँ बताया जाता है। तो पहले बात करेंगे जो खुसरो के बारे में एक बात थी, आ, कुछ रह गया था। खुसरो की जो मैंने एक बुक आपको बता दी थी, अफजल फवायद, तो ये एक प्रकार का मलफूजात है। मलफूजात का मतलब अपने गुरु से जो बातचीत करते हैं उसका संग्रह किया जाना, तो मलफूजात होता है। तो ये अफजल फवायद, ये अमीर खुसरो ने इसका संकलन किया और इसमें निज़ामुद्दीन औलिया से जो बातचीत है वो लिखा हुआ है। अमीर खुसरो की एक पंक्ति है, गर फिरदौस, गर फिरदौस बर रुई जमीयस्त, तो हु उ हमी अस्त। ये फारसी में लाइन है और अस्त का मतलब है होता है संस्कृत में। देखो फारसी लोग भी अस्त यूज, यूज करते हैं। हु अमी अस्त, हमी अस्त। तो ये ऊ यहाँ पर ना लगा करके हमी अस्त, ऊ हमी अस्त, यही है और बस यही है, इस तरह से है। अगर फिरदौस यानी कि स्वर्ग, बररुई जमीअस्त यदि धरती पर कहीं है तो यही है, यही है। ये कश्मीर के लिए कहा गया, कश्मीर की घाटी के लिए कहा गया है अमीर खुसरो द्वारा, और ये दीवाने खास में ये पंक्ति लिखी हुई है, तो जो दिल्ली का जो लाल किला है उसमें। तो काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन रहता है कहाँ लिखी है, किसने लिखी है, क्यों लिखी है, तो वो सब आपको अभी स्पष्ट हो गया। और आगे विस्तार से देखेंगे और मैं आपको दिखाऊंगा कि ये पंक्ति दीवाने खास के उस फोटो में कहाँ लिखी हुई है, उसको भी पढ़ेंगे, उसे भी पढ़वाएंगे। तो चूंकि उर्दू का ज्ञान होने से थोड़ा फारसी पढ़ना और अ-, अरबी पढ़ना थोड़ा आसान हो जाता है, तो उसका फ़ायदा आपको यहाँ मिलेगा। तो जब हम, अ, शाहजहाँ पढ़ेंगे, उसका स्थापत्य पढ़ेंगे, तब इन पंक्तियों को देखेंगे कि कहाँ लिखा हुआ है, ठीक। और थोड़ा सा इशारा दे दूं कि दीवाने खास में इस ओर पर ऊपर की ओर लिखी हुई है। अगर आप दिल्ली जा रहे हो और देखने जा रहे हो तो ज़रूर इसको पढ़िएगा, देखिएगा। हाँ, तो ये इसकी एक पंक्ति। और दूसरा एक और अमीर खुसरो से मैंने आपको बताया था कि इसकी जो, अ, अ, पुस्तकें हैं वो क्रम से आपको कैसे याद करनी है, तो उनके लिए एक तरीका है, उनको आप देखें कि क्या तरीका है। तो यहीं पे समझा देते हैं, इसी पे एक तरह से बोर्ड बनाते हैं। देखिए, अमीर खुसरो ने जो पहली ऐतिहासिक मसनवी लिखी थी उसका नाम था किरान उस सादेन, और ये इसने कैकुबाद यानी कि औपचारिक रूप से कैकुबाद और बुगरा जो उसका पिता है उनके मिलन को इसमें लिखा हुआ, जो अयोध्या में मिले थे। तो कैकुबाद शासक रहा, आप सभी को पता होगा। मुझे बताएं किसका पुत्र था और इसके दादा का क्या नाम था। तो काफी सारे छात्र जुड़ चुके हैं, संजय सिंह, कीर्ति गौतम, ध्रुव, दिलशाद, प्लेयर, मोनू, अभिषेक, ध्रुव, राजकुमार, सभी अब निरंतर हैं यहाँ पे। बहुत अच्छी बात है कि आप लोग इस ऑथेंटिक class के साथ जुड़े हुए हैं। किरान उस सादैन पहली जो इतिहास ऐतिहासिक मसनवी है अमीर खुसरो की वो ये है। कैकुबाद के बाद, अ, जो शासक था इसके बाद किसका काल आया? बिल्कुल, बहुत बढ़िया। तो इसके बाद ये सही बताया, अ, बलबन सही बताया कि कैकुबाद बलबन का नाती या पौत्र था, ठीक। तो ये कैकुबाद रहा। इसके बाद अब हम देखें तो ये जो, आ, आ, मामलुक वंश था, इसके बाद शासक अब कौन आए? खिलजी आए। खिलजी में सबसे पहले आया जलालुद्दीन जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। तो जलालुद्दीन फिरोज खिलजी आया, इसकी विजयों का वर्णन है मिफ्ता। ये मैं आपको शॉर्ट trick एक तरह से पढ़ा दे रहा हूं, हालांकि मुझे वो शब्दों से बनाने वाली शॉर्ट trick तो नहीं आती कि सारी किताबों के नाम लिख लो फिर की मी और ये सब निकालना, ये तो सब बच्चे बालक बुद्धि वाले छात्र करते हैं, आप लोग समझदार हैं। तरीका देखिए कि किस तरह से आपको याद रखना है। मिफ्ता उल फतूह, तो ये मिफ्ता उल फतूह इसकी दूसरी पुस्तक थी मसनवी, इसमें जलालुद्दीन फिरोज खिलजी का वर्णन है। तीसरा है अलाउद्दीन खिलजी, इसके काल में दो पुस्तकें लिखी गई। पहला तारीख ए अलाई, इसको ही क्या कहा गया है खजाइन उल फतूह। फतूह यानी कि फतेह यानी कि जीतना। तो तारीख ए अलाई का मैंने अर्थ भी बता चुका हूं आपको कि अलाई यानी कि अलाउद्दीन खिलजी, ए यानी कि का, तारीख यानी कि इतिहास, अलाउद्दीन खिलजी का इतिहास। <clears throat> और इसी को खजाइन उल फतूह कहा गया, यानी कि फतेह उल यानी का खजाना, यानी कि जीत का खजाना। तो ये अलाउद्दीन खिलजी के काल की महत्वपूर्ण पुस्तक है, ये पुस्तक है महत्वपूर्ण, इसका दूसरा नाम ये है। और इसके काल में एक पुस्तक और लिखी गई थी आशिका। आशिका में किसका उल्लेख है कमेंट बॉक्स में बताएं। आशिका, राजकुमार का सही जवाब है, भानु का भी, संजीव का भी। बहुत कुछ अच्छा सीख रहे हैं आप, बहुत अच्छा लगता है जब आप बेहतर करते हैं। तो ये अलाउद्दीन खिलजी। अब अलाउद्दीन खिलजी के बाद शासक कौन आया? कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी। इसके काल में अमीर खुसरो ने पुस्तक लिखी थी नूर सिपेहर। तो ये क्रम है, बिल्कुल इस तरह से आप क्रम वाइज याद कर लेंगे तो आपको अमीर खुसरो की रचनाएं आसानी से याद हो जाएंगी, आपको रटना नहीं पड़ेगा। बिल्कुल। आशिका, खिज्र खां और जो अलाउद्दीन खिलजी का बेटा है खिज्र खां, और तो देवल देवी यानी कि जो किसकी पुत्री थी, बताएं कमेंट बॉक्स में। टेस्ट ही समझिए थोड़ा सा इसको। तो उनकी प्रेम कहानी का इसमें वर्णन है। अगला है कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी, जो अलाउद्दीन का बेटा था, नूर सिपेहर इसके काल में लिखी, और अमीर खुसरो ने नूर सिपेहर में कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी के काल का वर्णन किया है। तो ये आपको रटना नहीं पड़ेगा, अब बिल्कुल आपको क्रम से भी याद हो जाएगा। इसके बाद है अब कुतुबुद्दीन खिलजी चले गए, खिलजी के बाद आए थे तुगलक, और तुगलकों में पहला था गयासुद्दीन तुगलक। और इसके काल की जो मसनवी है यानी कि जो इतिहास लिखा है वो है तुगलक नामा।
यहीं पर ही अमीर खुसरो का इतिहास लिखना बंद हो जाता है, क्योंकि गयासुद्दीन तुगलक के खत्म होते ही लगभग छह आठ महीने बाद ही अमीर खुसरो खत्म हो जाता है और मोहम्मद बिन तुगलक पर वो कुछ भी नहीं लिख पाता। तो ये आप देख लीजिए कि अमीर खुसरो को आपको कैसे याद करना है। एक क्रम है, एक तरीका है, बिल्कुल इस क्रम में ही, इन शासकों के क्रम के अनुसार ही उसने एक अपनी किताबों को लिखने का सिलसिला जारी रखा, यानी कि जो जैसा आया उसको वैसा अच्छा लिख के दिया और कभी बुराई नहीं की। अगर किसी शासक में कोई बुराई है तो उसको नहीं लिखा, अच्छाई है उसको लिखा है। तो इसलिए बोलते हैं अमीर खुसरो शुभ के साथ चलता है, शुभ यानी कि अच्छाई के साथ चलता है कि अच्छा अच्छा यदि किसी शासक में वही लिखेगा, बुरा लिखने का उसने कभी प्रयास नहीं किया। तो शुभ के साथ चलने वाला एक साहित्यकार। खिज्र खां देवल देवी, बिल्कुल सही लिखा है, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। तो सब कुछ बेहतर सीख रहे हैं। कर्ण देवी की, कर्ण देव की बेटी थी, बिल्कुल सही संजीव, बहुत बढ़िया। तो ये आपको क्लियर हुआ? कमेंट बॉक्स में बताएँ कि कॉन्सेप्ट के साथ चीजें आपको याद करनी है, रट्टा बिल्कुल भी नहीं मारना है। अगर रटेंगे तो कुछ नहीं हो सकता। और कॉन्सेप्ट से चीज समझने के लिए मैंने अपनी वीडियो भी काफी बनाई हुई है, notes कैसे याद करें उसको जरूर आप देखें। अब यह क्लियर हो गया होगा, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और अब आगे बढ़ते हैं, अगला जो साहित्यकार है Amir Hasan. अगला Amir Hasan, ये एक तरह से अमीर खुसरो के बिल्कुल साथ रहने वाला, यानी कि जहाँ अमीर खुसरो ने शुरुआत किया था अपने जीवन का, बलबन के पुत्र शहजादा मोहम्मद जो लाहौर मुल्तान दीपालपुर के क्षेत्र में काबिज था, तो वहाँ पर Amir Hasan भी थे। Amir Hasan, अमीर खुसरो अलग-अलग व्यक्ति हैं, पहले तो ये समझ लीजिए, ये जान लीजिए। Amir Hasan, अमीर खुसरो अलग-अलग व्यक्ति हैं, दोनों के गुरु निजामुद्दीन औलिया ही थे, तो थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है कि क्या वही है कि नहीं है। तो अलग है, अमीर खुसरो अलग है, Amir Hasan अलग है, इनके गुरु दोनों के सेम थे। और ये अमीर खुसरो और आ, बरनी, Jiauddin Barni, ये तीनों बहुत अच्छे मित्र थे, तीनों बहुत अच्छे मित्र थे। हालाँकि अमीर खुसरो उम्र में काफी बड़े थे बरनी से, लेकिन एक तरह से मित्रवत व्यवहार था और तीनों ही निजामुद्दीन औलिया के अच्छे शिष्य थे। तो कॉन्सेप्ट की बात है, रटना नहीं पड़ेगा, याद बना रहेगा। बलबन के बड़े पुत्र शहजादा मोहम्मद के दरबार से लेखन शुरू हुआ, यानी कि जो आपको शुरू बता चुके हैं। गजल लिखने के कारण Bharat ka Sadi, एक ईरान में एक व्यक्ति है सादी, बहुत अच्छा गजल लिखते हैं, बहुत अच्छे कवि रहे, तो बिल्कुल उसी तर्ज पर इनका लेखन रहा। इसी वजह से इनको गजल लेखन के कारण इनको Bharat ka Sadi कहा जाता है। ठीक, पुस्तक फवायदुल फुआद, यानी कि औलिया के साथ बातचीत का वर्णन, यानी कि ये भी एक प्रकार का मलफूजात है। मलफूजात का मतलब होता है कि अपने धार्मिक गुरु के साथ बातचीत का लेखा जोखा। तो फवायदुल फुआद इनकी रचना है। और दौलताबाद मृत्यु, यानी कि जब राजधानी स्थानांतरण हुआ मोहम्मद बिन तुगलक का, तो ये दक्षिण में आ गए और फिर वहीं रहे और वहीं पर इनकी मृत्यु हो गई। हालांकि इन अमीर मोहम्मद बिन तुगलक से कोई ज़्यादा गुरेज या कोई ईर्ष्या नहीं थी, वहीं इनकी स्वाभाविक एक अच्छी एक मृत्यु इनकी हुई। तो यहाँ से इतने ही प्रश्न बनते हैं। आने वाला प्रश्न है, गुरु पूछा जाता है, दरबार शुरू किया, यहाँ से भी अच्छा है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पुस्तक भी है, ये चार बहुत अच्छे आते हैं। इसके अलावा कोई पांचवा प्रश्न दिन से आता हो तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो बिल्कुल इसी तरह से class रहेगी कि आपको कहीं और भटकने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, जो इंपॉर्टेंट है वो आपको टिक कराया जाएगा। किताबों से बेहतर एक class रहेगी मैं मानता हूं, क्योंकि किताबें बोलती नहीं है। यहाँ किताब यानी कि जो इम्पोर्टेंट notes भी है और यहाँ पर समझाने का एक तरीका भी रहेगा, यानी कि एक तरह से बोलती हुई किताबें आपके सामने यहाँ चलेंगी। तो इतना आप याद कर लीजिए, काफी है। मित्र इनके अच्छे खासे थे ये, ठीक। अगला व्यक्ति है कबरुद्दीन, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, अलाउद्दीन खिलजी के काल का है और उसकी उपलब्धियां इसने फतेहनामा के नाम से लिखी हैं। तो दरबारी करके पूछ लिया जाता है कबरुद्दीन दरबारी था या नहीं था, तो उसमें हाँ या ना की बात है, पुस्तक अभी इतनी आई नहीं है। तो इससे भी आपको बच के चलना है। बच के आपको इसलिए चलना है क्योंकि आपको दिमाग पर इतना सारा रट रट लेंगे, इस इंपॉर्टेंट आपके दिमाग में नहीं रुकेगा, वो आप याद नहीं करेंगे। और आप इस तरह के जो प्रश्न है कि इसको याद करना है, ये अलाउद्दीन का वर्णन है, पता चले कि ये किसी और में फिट हो गया, फिक्स हो गया, गलत गलत हो गया। तो यहाँ पर teacher का काम ये भी है आपको बताना कि ये नहीं आना, इतना नहीं आना तो उसको छोड़ के चलना है, ज्यादा दिमाग नहीं मारना है इस पर। तो यहाँ आपको ये भी बताया जाएगा कि आपको किन चीजों पर ध्यान देना है और किन पर नहीं देना है। और किताबों में क्या होता है कि बस सारा भरा हुआ होता है, उसको सब याद करो, सब रटो, पता नहीं एग्जाम में क्या आ रहा है। तो वहां आप अपने दिमाग, बिल्कुल भारी दिमाग के साथ पहुंचते हैं और फिर गलतियां कर बैठते हैं। तो class कोचिंग का मतलब है कि बेहतर पढ़िए, सटीक पढ़िए और सफलता प्राप्त करें। तो इसका जो है यही एक पॉइंट है। और जियाउद्दीन बर्नी शुरू होते हैं, यानी कि बर्नी वो व्यक्ति जो कहते हैं चांदी चम्मच के सोने की चम्मच में पला, छियालीस के करीब शिक्षकों से उसने शिक्षा ली, उसके दादा चाचा ये सब दरबार में रहे, कोतवाल थे, दिल्ली के कोतवाल। दिल्ली के कोतवाल का मतलब है एक प्रकार से गृह मंत्री, बहुत बड़ी पावर रखने वाला व्यक्ति जो सुल्तान पर अच्छा प्रभाव रखता था। तो ऐसे घराने का व्यक्ति था बर्नी, जियाउद्दीन बर्नी। लेकिन अंत समय इसका ऐसा आया, भाग्य ने ऐसा मोड़ लिया कि इसको फटे हाल, यानी कि कह सकते हैं कि अंतिम समय किस इतिहासकार का, साहित्यकार का इतना इतना बुरा बीता, इतना बुरा बीता, वो खुद से परेशान हो गया। फटे हुए कपड़े इसका घर जब देखा गया लास्ट में इसके गांव में, तो लास्ट में इसके गांव में तो कुछ भी नहीं था सिवाय बोरी ही टाट वाट पड़ी हुई थी, उसी को ही ओढ़ के बैठता था।
तो ये स्थिति थी, चार लोग इसके पास जाने वाले नहीं थे। तो जियाउद्दीन बर्नी इसी प्रकार के एक व्यक्ति की जीवनी हम study करेंगे। इतना स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर इसको फुल स्क्रीन पर देखते हैं। आगे जियाउद्दीन बर्नी, नाम से स्पष्ट हो गया होगा, बर्नी यानी कि बरन बुलंदशहर। जो आज बुलंदशहर है ये पहले बरन नाम की इक्ता या प्रांत होता था और यहां पर जन्म होने की वजह से इसको जियाउद्दीन बर्नी कहते हैं। यानी कि जब हम आ, अच्छा काम करते हैं तो लोग सीधा आपका नाम ना लेके आपके गांव के नाम से, आपके शहर के नाम से आपको बुलाते हैं, तो वही इसके साथ है जियाउद्दीन बर्नी। जन्म बारह सौ पिचासी में, ठीक, बारह सौ तिरपन में हुआ था अमीर खुसरो का जन्म। देख लीजिए तीस साल अमीर खुसरो इससे बड़े थे, लेकिन फिर भी अच्छे मित्र थे। तो काफी सारे छात्र जुड़ चुके हैं। Target to exam Vipin Maurya जुड़ चुके हैं, राजन, काफी नए छात्र जुड़ चुके हैं। तो आप सभी का स्वागत है और इस विश्वास के साथ कि class ऑथेंटिक बिल्कुल रहेगी और जो गलतियां किताबों में होती हैं वो भी आपको ठीक करके दी जाएंगी। कॉन्सेप्चुअल रहेगा सारा मामला, कुछ भी किताब की तरह रटंत नहीं होगा। चाचा अताउल मुल्क, यानी कि बहुत बड़ा प्रभाव अलाउद्दीन खिलजी के काल में अलाउद्दीन के दरबार में वो रखते थे, सलाहकार थे, दिल्ली के कोतवाल थे, बर्नी के चाचा, और बर्नी के दादा भी दिल्ली के कोतवाल रहे थे। तो कोतवाल का मतलब मैंने आपको बताया आज के समय का गृह मंत्री, जो आज तो गृह मंत्री पूरे भारत में धाक रखता है, लेकिन उस समय दिल्ली के आसपास के क्षेत्रों में जो एक तरह से संभालने वाला व्यक्ति होता था तो वो दिल्ली का कोतवाल होता था। इसके अनुसार भारत इस्लामी राज्य नहीं हो सकता। ये इस तरह की पंक्तियां पूछ ली जाती हैं कभी-कभी। गुरु निजामुद्दीन औलिया, मोहम्मद बिन तुगलक का नदीम यानी कि शुरुआती। कह सकते हैं कि एक वो व्यक्ति जो बिल्कुल सोने चांदी की चम्मच में पला बड़ा हो तो उसका तो फिर राजमहल में, राज दरबार में अच्छा प्रभाव होता है और साथ में सुल्तानों के साथ, युवराजों के साथ उठना बैठना खेलना बना रहता है। तो ये नदीम था, यानी कि एक जिंदा दिल साथी, यानी कि अच्छे खासे उठने बैठने वाला, हंसी मजाक करने वाला मोहम्मद बिन तुगलक का ये नदीम लगभग सत्रह वर्ष तक रहा। तो कह सकते हैं मोहम्मद बिन तुगलक इसमें बहुत अच्छी यारी दोस्ती थी। और बर्नी कुछ आ, आ, जो लिखता था, कुछ चीजों से चिढ़ता भी था, वो आ, <clears throat> आगे चल के उसने अपनी पुस्तक में लिखा, वो आगे बताएंगे। लेकिन फिलहाल बहुत अच्छा दोस्त, बहुत अच्छा सब कुछ इसके लिए। कहा जाता है कि उसने छियालीस शिक्षकों से शिक्षा ली, तो काफी अच्छा पॉइंट बन सकता है आपके UGC-NET के लिए। आ, सिविल में तो आना ऐसे प्रश्नों का कम रहता है कि बहुत ज्यादा तड़क भड़क वाले और बहुत चटपटे प्रश्न नहीं पूछे जाते हैं सिविल सर्विस में। ये UGC-NET Assistant Professor के लिए काफी ठीक रहता है इस तरह का, ये इंपॉर्टेंट है।
इसके बाद है, क्या कारण था कि एक इसके काल की मैं आपको एक बात बताता हूं, एक छोटा सा एक तरीका क्या था इसका कि जियाउद्दीन बर्नी ने जब मोहम्मद बिन तुगलक का काल था, मोहम्मद बिन तुगलक का काल था तो उसने कोई भी इतिहास लेखन नहीं किया, लेकिन उसके तरीकों से थोड़ा सा परेशान रहता था, कहता भी था कि आप हिंदुओं को बढ़ावा दे रहे हैं, गैर मुसलमानों को बढ़ावा दे रहे हैं, तो ये गलत है, ये सब नहीं होना चाहिए। हालांकि इसने कुछ लिखा ऐसा वैसा नहीं था, लेकिन जैसे ही फिरोज तुगलक का काल आया और इसको भटनेर के दुर्ग में कैद कर दिया, क्योंकि क्यों कैद कर दिया वो ये देख लीजिए। मोहम्मद बिन तुगलक से इसकी दोस्ती जरूर थी, लेकिन बनती कम थी कुछ धार्मिक मामले मुद्दों के कारण। लेकिन जैसे ही फिरोज तुगलक गद्दी पर आया, फिरोज तुगलक ने इसको जेल में डाल दिया। मामला क्या था कि उत्तराधिकार का युद्ध जब हुआ, यानी युद्ध तो खैर नहीं कहेंगे इसको, उत्तराधिकार यानी कि जब आप फिरोज तुगलक को पढ़ते हैं तो थट्टा में आपको ध्यान हो कि मैं यहाँ बना देता हूं कि जो भारत के इधर सिंध की तरफ थट्टा नामक जगह है, तो वहां पर मोहम्मद बिन तुगलक एक अभियान के लिए गए थे, फिरोज तुगलक भी साथ थे। मोहम्मद बिन तुगलक वहां खत्म हो जाते हैं और फिर फिरोज तुगलक को गद्दी पर वहीं बैठा दिया जाता है और कहा जाता है कि आप सुल्तान हैं। लेकिन यहां दिल्ली में, यहां दिल्ली में मोहम्मद बिन तुगलक का वजीर ख्वाजा जहां एक किसी व्यक्ति को, किसी बालक को यहां गद्दी पर बिठाने की चेष्टा करता है और जियाउद्दीन बर्नी उसका समर्थन करता है। तो फिरोज तुगलक को यह बात अच्छी नहीं लगती है। जब वो लौट के आता है तो वो ख्वाजा जहां को भगाता है, वो सॉरी बोल देता है और जियाउद्दीन बर्नी को वो कैद कर देता है और जियाउद्दीन बर्नी को भटनेर के किले में कैद कर देता है। वहीं उस भटनेर के किले में फिरोज तुगलक के काल में तारीख फिरोज शाही नामक पुस्तक लिखी जाती है। उसमें अब वो स्पष्ट करता है, वो अच्छा लिखता है कि फिरोज मोहम्मद बिन तुगलक ने काफी ज्यादा गलतियां की तो उसकी उसकी बुराई करता है, जबकि थोड़ा सा फिरोज तुगलक को मनाने और लुभाने के प्रयास में उसकी तारीफें काफी करता है। और यही कारण है कि जियाउद्दीन बर्नी अपनी पुस्तक तारीख फिरोज शाही में फिरोज तुगलक को दिल्ली का आदर्श सुल्तान तक कह देता है, ताकि इस सोच में, क्योंकि एक तो कट्टर मुसलमान तो फिरोज तुगलक था ही, जैसा कि बर्नी इस चीजों को अच्छा मानता था, तो यही कारण था। तो आपको क्लियर हो गया होगा कि क्यों जियाउद्दीन बर्नी फिरोज तुगलक की बुराई करता है और फिरोज तुगलक मोहम्मद बिन तुगलक की बुराई करता है और फिरोज तुगलक को आदर्श सुल्तान बताता है कि बस इसके दरबार से उसे मुक्ति, इसके जो है किले जो कैद कर रखा है वहां से मुक्ति मिल जाए, इससे थोड़ा सा जो पहले जो अच्छा खासा जीवन कट रहा था इसका उस प्रकार के कुछ फायदे मिल जाए। तो ये सारी चीजें ये चाह रहा था इससे फिरोज तुगलक से कि कुछ फायदे यहाँ वो दे, लेकिन फिरोज तुगलक अड़िग रहा और फिर उसने सबकी सुनी और कहा कि चलो ठीक है, इसको कैद से निकालो और कुछ तो इसको मरवाना चाहते थे। फिर इसने फिरोज तुगलक ने इसको कहा कि चलो ठीक है, तुम अब यहाँ भटनेर के किले से निकल के बाहर गिरफ्तारी से अब अपने गांव चले जाओ। वहीं पर ही बस इसका एक तरह समझ लीजिए सामाजिक बहिष्कार हो गया, किसी ने इसको नहीं पूछा और उसके फिर बेकार दिन आने लगे और फिर ये परेशान होता चला गया। तो ये है पूरी study जियाउद्दीन बरनी के जीवन की कि मोहम्मद बिन तुगलक और फिरोज तुगलक के काल में इसकी क्या स्थिति रही, क्या लिखा, क्यों लिखा, और आदर्श सुल्तान ये किसे कहता है। और आगे फिर यहां देखते हैं, इसको थोड़ा सा अब साफ कर दें। ठीक, तो उत्तराधिकार के मामले में वजीर ख्वाजा जहां का पक्ष लिया, इस कारण फिरोज तुगलक ने सिंहासन पर आने के बाद इसे भटनेर के दुर्ग में कैद कर दिया और वहीं पर इसने तारीख फिरोज शाही लिखी, जिसमें फिरोज तुगलक की तारीफ थी और मोहम्मद बिन तुगलक की बुराई थी, और इसकी संपत्ति भी जब्त कर ली गई थी बरनी की, और उसका सामाजिक बहिष्कार तक करा दिया गया था। इसके अंतिम समय में इसके पास पहनने को वस्त्र तक नहीं थे और इसके शव को कंधा देने के लिए चार लोग भी नसीब नहीं हुए। तो बहुत बुरी स्थिति थी। ठीक, तो मुझे लगता है क्लियर हुआ होगा ये पूरी एक थ्योरी, एक जो पूरी कहानी है, कहानी के तरीके से आपको जियाउद्दीन बरनी क्लियर हुआ होगा। किसी कोई दिक्कत सको तो बताएं, कुछ आपके प्रश्न ले लेते हैं। बिल्कुल जितेंद्र, ये UGC-NET के लिए क्वालिफाई बढ़िया रहेगा, आप कर सकते हैं। ये बेसिक कॉन्सेप्ट आप यहाँ से क्लियर कर सकते हैं, आपको कुछ भी रटना नहीं पड़ेगा। आप चाहे कोई भी बुक फिर बाद में पढ़िए, कोई फर्क नहीं है। यहाँ से आप पूरी एक कहानी के तौर पर दिमाग पर रोक लेंगे। यही सोच के साथ एक class स्टार्ट की गई है कि आपको एक ऐसा गहरा और अच्छा बेस मिल जाए कि आपको रटना फिर कुछ भी ना पड़े। sir हमने एस के पांडे के first second third part line to line रट ली। एस के पांडे देखिए एक समय था उनका, तो बहुत अच्छा था, बहुत हमारे समय की बात है ये तो लगभग दो दो हज़ार सात आठ नौ दस के आसपास की अच्छी बुक हुआ करती थी, लेकिन अब बहुत अच्छी फैक्चुअल कॉन्सेप्चुअल बुक्स आ चुकी हैं। हालांकि अब गलतियां भी काफ़ी ज़्यादा आ रही हैं, तो थोड़ा सा ध्यान से देखिए, ध्यान से थोड़ा सा आगे बढ़ें। बट फैक्ट ज़्यादा होने के कारण कंफ्यूजन बहुत रहता है। देखिए फैक्ट तो इसमें भी ज़्यादा है, लेकिन ऐसा होता है कि वो चीज़ें जुड़ती हुई कैसी चले, और वो जुड़ेंगी तब जब कोई teacher समझाएगा। तो मुझे लगता है कि किताबों को बाद में पढ़ा जाए, पहले कॉन्सेप्चुअल class, जो teacher यदि इसके बारे में जानता है कि बर्नी का क्या हाल था, क्या वो मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में सोचता था, मोहम्मद बिन तुगलक से चिढ़ता क्यों था, फिरोज तुगलक की तारीफ क्यों करता है, तो ये सब चीजें अगर समझ में आ जाए तो फिर कोई भी किताब पढ़िए, फैक्ट दिक्कत नहीं करेंगे, कंफ्यूजन बिल्कुल नहीं होगा। एंशिएंट history कहाँ लेक्चर, एंशिएंट history यहीं पढ़ाया जाएगा, इसी तरह पढ़ाया जाएगा। जो भी अति उत्तम sir रिप्लाई तो दो sir, आपका क्या प्रश्न था मैं देखता हूं।
अपना प्र, अपना प्रश्न आप फिर से भेजिए टारगेट टू एग्जाम। और आगे प्रश्न देखते हैं क्या है class. class का प्रोसेस बस यही है कि शाम को मंडे टू फ्राइडे शाम को आठ बजे class रहती है और टेलीग्राम चैनल है हमारा Surya sir classes के नाम से, उसे ज्वाइन कर लीजिए। अभी थोड़ा सा विभागीय कार्यों में व्यस्तता चल रही है, हमारे महाविद्यालय में नैक का इंस्पेक्शन होना है तो थोड़ी सी व्यस्तता रहती है क्योंकि आईक्यूएसी को कोऑर्डिनेटर भी हैं हम, तो काफ़ी व्यस्तता रहती है। तो इस वजह से अगर class नहीं हमें करनी होती है तो टेलीग्राम चैनल के माध्यम से बता देते हैं, तो उसे आप जो है आप जरूर ज्वाइन करिए, जरूर देखिए कि आपको फिर फालतू वेट ना करना पड़े और आपका समय व्यर्थ ना हो। समय व्यर्थ नहीं होना चाहिए आपका। चार बार नेट है लेकिन जेआरएफ नहीं हुआ। जेआरएफ देखिए कॉन्सेप्ट के साथ होता है, जब आपकी स्पीड अच्छी होती है और अच्छे से गहरा कुछ पड़ा होता है, एक दो प्रश्न का अंतर होता है। अगर आप रटेंगे तो नहीं होगा, रटेंगे नहीं। बिल्कुल हमारे नए स्टूडेंट हैं, अच्छी बात है, आप लगातार जुड़े रहिए, तो इसी तरह से कॉन्सेप्ट के साथ classes चलती रहेंगी। आगे देखते हैं, फिर आपके प्रश्न लेंगे। यहां तक आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कोई प्रश्न हो किसी का तो पूछिए कि जियाउद्दीन बर्नी अर्श से फर्श पर कैसे आया। ये खुद कहता है कि इसकी जो रचनाएं हैं वो छोटे मोटे लोग, गांव के लोग, छोटे साधारण से लोग वो नहीं पढ़ पाएंगे, और मेरी रचनाएं अमीर और कुलीन वर्ग के लिए। ये UGC-NET के लिए बहुत जेआरएफ यदि आप निकालना चाह रहे हो तो बहुत अच्छा प्रश्न बनता है, ये अच्छे बड़े लेवल का प्रश्न है कि कौन सा इतिहासकार मध्यकाल का खुद कहता है कि मेरी रचनाएं छोटे मोटे लोग इसे नहीं समझ पाएंगे और मैं बड़े लेवल के लिए लिखता हूं अमीर और कुलीन वर्ग के लिए। तो बहुत बड़ा एक तरह से इसके दिमाग में ये भरा हुआ था कि ऊंचा तुर्क ऊंचा होता है और जो जनता है वो बात बाकी बेकार, उसको पढ़ना लिखना कुछ नहीं आता। रचनाओं में तिथियों का उल्लेख बहुत कम है। अमीर खुसरो बहुत अच्छी तिथि देता है, मिनहास बहुत अच्छी तिथियां यानी कि सनय देता है, ये बहुत कम देता है। यानी कि जब आप उसका आ, मैंने इसकी तारीखी फिरोज शाही पढ़ी है तो उसमें जो योजनाएं हैं, मैंने आपको मोहम्मद बिन तुगलक के काल में योजनाएं भी पढ़ाई हैं। मोहम्मद बिन तुगलक के काल में जो योजनाएं हैं वो भी इसने बेतरतीब तरीके से दी हैं, जो ये समझ में आ गया, जो याद आ गया उसे पहले लिख दिया है। ठीक है, दुआ में करवृद्धि अंतिम योजना थी मोहम्मद बिन तुगलक की, लेकिन इसको याद आ गया, याद आ गया सबसे पहले तो उसको उसी ने लिख दिया कि इसकी जो योजना पहली दुआ में करवृद्धि है, लेकिन ये नहीं है, वो गलत है। तो इस तरह के कंफ्यूजन से आप बचें कि बर्नी भी प्रश्न आपके गलत करा सकता है। अगर पूछा जाए कि मोहम्मद बिन तुगलक की पहली योजना कौन सी थी, तो थी राजधानी स्थानांतरण।
तो इतिहास लेखन, इतिहास दर्शन पर बहुत अच्छा लिखा है। अगर कोई पूछा जाए, अच्छा प्रश्न है, कॉन्सेप्चुअल है, अगर आप UGC-NET के लिए सोच रहे हैं तो बहुत अच्छा प्रश्न है। इसका कहना है कि इतिहास के दर्शन के बारे में इतिहास कैसा होना चाहिए, इतिहास क्यों लिखा जाना चाहिए, इतिहास क्यों पढ़ा जाना चाहिए, इतिहासकार के दायित्व क्या है। इतिहास दर्शन पर अगर कोई बात अगर आ रही है तो आँख बंद करके आप लगा दीजिए Jiauddin Barni, इतिहास दर्शन बहुत अच्छा इसने लिखा है, इतिहास दर्शन पर काफी अच्छे विचार दिए हैं। कहता है इतिहास लेखन ऐसा उत्तम कार्य है जिसके द्वारा मैं अपने सभी पापों का प्रायश्चित कर सकता हूं। तो ये इसका कहना है, यानी कि इसका कहने का मतलब है मोहम्मद बिन तुगलक के काल में जो भी गलत सलत हो रहा था ये कुछ उसे रोक नहीं पाया, लेकिन फिरोज तुगलक के काल में इसने तारीख फिरोज शाही लिखकर शायद अपने पापों का प्रायश्चित करने की बात कहता है। तो ये इसकी पंक्ति है। तारीख फिरोज शाही इसकी पहली पुस्तक, काफी पुस्तकें लिखी, फारसी में है, पूछा जाता है। वृद्धावस्था में लेखन कार्य, सीधी सी बात है, जब पूरा जिंदगी जी लिए, फिर फिरोज तुगलक के काल में कैद में भी रह लिए, और जब बिल्कुल फटेहाल बिल्कुल बेकार हो गए तो वहां <clears throat> कुछ पुस्तकें लिखी, और जब भटनेर के किले में कैद थे तब ये लिखोगे बिल्कुल अपने अंतिम समय में, तो उम्र तो वृद्धावस्था की हो ही जाएगी। तो ये एक पुस्तक लिखी बहुत अधिक बड़ी उम्र में और किले में। बलबन के काल से फिरोज तुगलक के काल के आरंभिक छह वर्षों तक का वर्णन है। तो ये बलबन के काल में से इसने अच्छा लिखना शुरू किया और फिरोज तुगलक के यानी कि शुरुआती छह वर्ष हैं, उसके बाद आ, उस किले से फिर ये उसके अपने गांव चले गए। और यहाँ पर इसकी एक योजना थी आ, कि मैं 101 तबकात यानी कि अध्याय लिखूंगा, लेकिन बेचारा ये 11 अध्याय लिखकर ही खत्म हो गया। और फिर आगे बताएंगे किसने पूरा किया। 90 अध्याय फिर एक व्यक्ति ने इसी पुस्तक के नाम से लिखे। आगे देखते हैं, कुल 9 शासकों का वर्णन किया इसने अपनी पुस्तक में, और रचना तेरह सौ सत्तावन अट्ठावन के आसपास में इसे पूर्ण किया है, लगभग एक डेढ़ साल में, और सत्तावन ज्यादा ऑथेंटिक है। मिन्हाज ने तबकात नासरी को जहां छोड़ा वहां इस पुस्तक वर्णन करती है। तो ये मैं कॉन्सेप्ट की बात आपको बता दूं कि ये कहाँ वर्णन करती है, किसने कहाँ छोड़ा, ये काफी इंपॉर्टेंट बात है। तो इसको थोड़ा सा विस्तार से देख लीजिए। पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं आपको बताता हूं कि किस साहित्यकार ने लेखन कहां तक किया, फिर उसके बाद किसने किया, फिर उसके बाद किसने किया, और बीच में जो छूटी हुई जगह है वो किससे हम पढ़ते हैं, किसके किससे जानते हैं। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आगे देखते हैं। हम्म, तो थोड़ी सी एक जगह हाँ, यहाँ थोड़ी सी जगह हो गई। तो बात करते हैं कि ज्यादातर जो इतिहास शुरू हुआ है वो गौरी गजनवी से ही इन्होंने लिखना शुरू किया है। गौरी गजनवी, गौरी गजनवी से लेकर और नासिरुद्दीन महमूद, ठीक, जो इल्तुतमिश का पौत्र है, नासिरुद्दीन महमूद। ये आपको बहुत कॉन्सेप्ट की बात है, ध्यान से समझिएगा इसको कि किस तरह से आपको पता करना है कि किस इतिहासकार ने कहां तक लिखा, उसके बाद किसने लिखा, उसके बाद किसने, तो वो हिस्से कहां से कवर हो रहे हैं। तो गौरी गजनवी के काल से लेकर नासिरुद्दीन महमूद तक लिखा किसने? मिनहास उस सिराज ने, ठीक, मिनहास उस सिराज ने लिखा। इसके बाद बलबन। अब नासिरुद्दीन महमूद के काल में जो 1260 तक यानी कि 15वें वर्ष तक ही तो लिखा था मिनहास उस सिराज ने, याद करिए 15वें वर्ष तक लिखा यानी कि 1260 तक, लेकिन कुछ ये 1266 तक चला था ये, तो 1266 यानी कि 6 वर्ष का इतिहास और बलबन के आने तक का इतिहास वो कहां से आप कवर करेंगे? तो वो लिखा है मलिक इसामी ने। ये कवरिंग आप मलिक इसामी से करते हैं। और बलबन के काल से लेके फिरोज तुगलक के शासनकाल के छठवें वर्ष तक लिखा है Jiauddin Barni ने। हालांकि लिखा तो और भी पुराना है, लेकिन जो मेन मेन है, जो इनके काल का है, समकालीन है, तो वो आप देख सकते हैं कि किस तरह से बलबन के काल से लेके फिरोज तुगलक का एक ऑथेंटिक प्रत्यक्ष प्रामाणिक इतिहास हम पढ़ते हैं बर्नी से, ठीक। इसके बाद फिरोज तुगलक के काल से लेके तैमूर तक का जो आंखों देखा हाल वाला वर्णन है वो आप पढ़ते हैं शम्स सिराज अफीफ की किताब से। क्लियर हुआ सभी को? और मलिक इसामी ने हालांकि तो बहुत पहले से यानी कि गजनबी से लेकर और पूरा आम, ये मोहम्मद बिन तुगलक का लिखा है, यहां तक लिखा है उसने इसामी ने, लेकिन ये जो टुकड़ा छूट जाता है ये देखिए, इसे मिनहास भी कवर नहीं कर रहा, यानी कि 1260 से लेकर 66 तक का कोई भी इतिहासकार कवर नहीं कर रहा है, ये देख लीजिए। तो ये जो 6 वर्ष के करीब है, कि 1266 में ये गद्दी पर आ गया था, 60 तक एक किताब लिखी थी मिनहास ने और इसको सौंप कर वो चला गया, तो 60 से 66 तक के बीच का जो इतिहास है वो अच्छा खासा वो मलिक इसामी की पुस्तक है फतूह उस सतालीन। आगे देखेंगे फतूह उस सतालीन यानी कि सुल्तानों की विजय, सतालीन यानी कि सुल्तान, फतूह यानी कि फतेह। तो ये इतना हिस्सा तो आपको क्लियर हो गया होगा पूरा।
कि शुरुआत से लेके ऑथेंटिक नासिरुद्दीन महमूद तक बिल्कुल मिनहास को आप study कर सकते हो, और नासिरुद्दीन महमूद से बलबन तक का आप इतिहास जानना चाहते हो तो इसामी पढ़िए, मतलब आप टुकड़ा छूटेगा नहीं। और बर्नी ने बलबन से लेकर फिरोज तुगलक के काल के छठवें वर्ष तक लिखा है, और अफीफ को अगर आप देखना है तो फिरोज के बाद का जो का, का काल है और तैमूर तक का जो अच्छा खासा लिखा है वो शम्स सिराज अफीफ ने अपनी पुस्तक तारीख फिरोज शाही में लिखा है। तो मैं बताना चाह रहा था कि बर्नी की योजना 101 अध्याय की थी, 11 लिखकर ये चल बसा। तो इस योजना को पूरा ऑटोमेटिक सी बात है किसने किया, 90 अध्याय लिखे थे शम्स सिराज अफीफ ने तारीख फिरोज शाही के ही नाम से, यानी कि इस पुस्तक को कहा जाता है कि इसी ने आगे बढ़ाया। तो इसकी भी पुस्तक तारीख फिरोज शाही, इसकी भी पुस्तक का नाम तारीख फिरोज शाही। तो इसने लिखे 11 अध्याय और इसने लिखे 90। इस तरह से बर्नी की योजना 101 अध्याय वाला एक तारीख फिरोज शाही लिखने की योजना अफीफ द्वारा माना जाता है कि पूरी की गई। तो क्लियर हुआ सभी को ये कॉन्सेप्ट? कहीं कोई दिक्कत हो इस कॉन्सेप्ट में मुझे आप बताएं, कोई समस्या हो किसी को कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको ये तरीका कैसा लगा, कैसा पसंद आया, कि अब आपको बिल्कुल नहीं छूटेगा। पूछ लिया जाता है कि नासिरुद्दीन महमूद के अंतिम वर्षों का वर्णन विवरण हमें कहां से मिलता है, बहुत अच्छा प्रश्न है। तो आप देखेंगे मलिक इसामी लिखा है उसको, क्योंकि बर्नी यहां से यहां तक का देता है और अफीफ यहां से यहां तक, कि तैमूर के काल का आंखों देखा हाल शम्स सिराज अफीफ देता है अपनी पुस्तक तारीख फिरोज शाही में। तो यहां तक किसी को दिक्कत हो तो मुझे बताएं कमेंट बॉक्स में। फतूह सतालिन है, सतालिन, लिन लिन एल I N, सतालिन यानी कि सुल्तान, इसका अर्थ भी आपको आ, पता चल गया होगा। फतूह उस सतालिन, सतालीन यानी सुल्तानों की फतेह यानी कि विजय। ठीक, तो इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए, उसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं। तो कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको कॉन्सेप्ट कैसा लगा संजीव कुमार के धमाके। काफी सारे छात्र जुड़े हुए हैं कि आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और काफी नए छात्र जुड़े हैं, मुझे लगता है कि आपकी अपेक्षाओं पर एक class खरी उतरी होगी। जो कॉन्सेप्ट की चीजें हैं वो यही होती हैं, यही आपको एक छात्र से शिक्षक बनाती हैं। तो थोड़ी मैच्योरिटी लाइए study में, रटना बंद कीजिए, समझना शुरू कीजिए, तब आपको रटना नहीं पड़ेगा और प्रेशर दिमाग पर बिल्कुल भी नहीं रहेगा। तो सतालीन ही है फतूह उस स, सलातीन। अरे भाई एक मिनट एक मिनट एक मिनट, मैं आपको बिल्कुल ओरिजिनल एक किताब दिखा देता हूं। अब बात कुछ इसी तरह की है तो मैं आपको दिखा दूं।
ओरिजिनल जो किताब है, यानी कि जो मेहंदी हुसैन ने इसको, मेहंदी जो हुसैन, आगा मेहंदी हुसैन है, उन्होंने इसका अनुवाद अंग्रेजी में किया है। देखिए तो देखते हैं क्या है, हालाँकि मैंने इसको ध्यान, ये देखिए बिल्कुल आप सही बोल रहे हैं, तो बिल्कुल ऑथेंटिक तरीके से साथ आगे बढ़ेंगे। हाँ, फतूह उस सलातिन, तो इसको ठीक कर लीजिए, सलातीन, सलातीन, कहीं कहीं किताबों में ये सतालीन लिखा हुआ है, इसको ठीक कर लीजिए, सलातीन। और ये देखो इसका दूसरा नाम शाहनामा ए हिंद ऑफ इसामी, कि शाहनामा ए हिंद यानी कि भारत का शाहनामा भी इस पुस्तक को कहा है। किसने कहा है, नीचे देखेंगे लिखा हुआ है। तो भारत का शाहनामा यानी कि इस पुस्तक की तुलना शाहनामा से की गई है, इस पुस्तक की तुलना शाहनामा से की गई है क्योंकि शाहनामा जिस प्रकार के तरीके से लिखी गई है वही तरीका इस पुस्तक का है। तो भारत का शाहनामा इसको कहा गया, शाहनामा जो कि फिरदौसी ने लिखा था फारसी में, ठीक। तो सलातीन है, इसको ध्यान रखिएगा क्योंकि मैं जो भी चीजें आपको स्पष्ट करूँगा वो बिल्कुल एक कॉन्सेप्ट के साथ होगी। सलातीन, इसे ठीक कर लीजिएगा और बिल्कुल ऑथेंटिक। और ये लिखा है जो इसका अंग्रेजी में इसे ट्रांसलेट किया है, थोड़ा पढ़ने में आ रहा होगा, आगा मेहंदी हसन या हुसैन, आगा मेहंदी हुसैन, एच यू आपको साफ नहीं दिख रहा होगा क्योंकि इसको आ, आ, स्कैन किया है उसके बाद थोड़ा सा साफ दिखने को यहाँ दिख रहा है, Aga Mehdi Husain, H U S A I N, ठीक। तो ये बिल्कुल ऑथेंटिक आपको क्लियर हो गया होगा कि इसका अंग्रेजी अनुवाद किसने किया और इस पुस्तक को शाहनामा हिंद किसने कहा, आगा मेहंदी हुसैन ने। तो ये भी एक कॉन्सेप्ट की चीज आपको याद हो गई होगी। वापस आते हैं, हम्म, बलबन को खुफिया कातिल कहा, यानी कि उसने जब चालीसा क्यों कहा? बलबन ने जब चालीसा, बिल्कुल हुसैन ही है संजीव, आगा मेहंदी हुसैन, तो बलबन को उसने खुफिया कातिल इसलिए कहा क्योंकि चालीसा का दमन बलबन ने किया था और बिल्कुल चोरी छुपे उसके सदस्य, चालीसा के सदस्य इसने मरवा दिए, इस वजह से इसको खुफिया कातिल कहा गया है। इसकी भूमिका में इतिहास दर्शन का उल्लेख है इस पुस्तक में। इतिहास दर्शन की जो मैं बात कर रहा था वो लिखा हुआ है। इसमें अलाउद्दीन खिलजी की बाजार व्यवस्था, मोहम्मद बिन तुगलक की मुद्रा व्यवस्था का उल्लेख है। तो पूछ लिया जाता है फुटकर में कि बाजार व्यवस्था का अच्छा खासा उल्लेख किसमें है या मुद्रा व्यवस्था का किसमें उल्लेख है, तो आप बता सकते हैं। और इसमें जब आपको ध्यान हो कि प्रत्येक हिंदू का घर टकसाल बन गया वाली जो बात है वो बर्नी ने लिखी है इस पुस्तक में, तो वो मुद्रा व्यवस्था से जुड़ी हुई है, तो आपको रटना नहीं पड़ेगा। बाजार व्यवस्था में जो कीमतें हैं, बिल्कुल सटीक सूचियां वो दी गई हैं अलाउद्दीन खिलजी द्वारा, ओ बर्नी द्वारा। अलाउद्दीन खिलजी ने जो सूचियां बनवाई थी बाजार व्यवस्था वाली, तो बर्नी ने अपनी पुस्तक तारीख फिरोज शाही में उन सूचियों को दिया हुआ है। फिरोज तुगलक के काल की समृद्धि का मुख्य कारण इसने उलेमाओं का समर्थन बताया। ठीक, तो ये उलेमा का समर्थन, समृद्धि, इसी का कहना है। स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिए, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। फिरोज तुगलक को दिल्ली का आदर्श सुल्तान कहा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट, आप समझ गए होंगे क्यों कहा है। तो मिनहाज सिराज ने किसको कहा था आदर्श सुल्तान, कमेंट बॉक्स में बताएं। और बर्नी ने इसको बोला है। फतवाए जहांदारी, यानी कि जहांदारी का मतलब है गवर्नेंस, यानी कि किस प्रकार से जहां को दार यानी कि रखने वाला, यानी कि किस प्रकार से दुनिया को चलाने वाला, फतवा यानी कि नियम कानून, दुनिया को चलाने के नियम कानून, किस प्रकार से साम्राज्य चलाया जाए, गवर्नेंस। तो फारसी में ये पुस्तक है, आदर्श मुस्लिम शासक को क्या करना चाहिए वो लिखा है इस बुक में। और महमूद गजनवी की बड़ी तारीफ की है, मोस्ट इंपॉर्टेंट इस बुक में, और कहा है महमूद गजनवी जैसा बेहतरीन सुल्तान अभी तक नहीं हुआ। तो ये जो कह सकते हैं कि संपूर्ण मुस्लिम जगत में आदर्श सुल्तान महमूद गजनवी और दिल्ली सल्तनत में फिरोज तुगलक, ये बताता है। तो महमूद गजनवी की जबरदस्त तारीफ है और वो कहता है, जियाउद्दीन बर्नी लिखता है कि महमूद गजनवी ने अपने पुत्रों को बड़ी अच्छी अच्छी नसीहतें दी हैं, उसका भी इस पुस्तक में उल्लेख है। तो किस प्रकार से शासन प्रबंध होना चाहिए, आदर्श मुस्लिम शासक के क्या गुण हो, ये बहुत अच्छा दिया हुआ है, ये प्रश्न काफी आ चुका है।
इसके बाद हसरतनामा, इसकी आत्मकथा है, इतना नहीं आता लेकिन किताबों के तौर पे पता हो। सनाए मोहम्मदी या नाटे मोहम्मदी, पैगंबर साहब की प्रशंसा, उनका जीवन। भटनेर के दुर्ग में कैद कर लिया था तब ये पुस्तक वहाँ वहाँ लिखी गई। तो दो पुस्तकें ये कैदी जीवन में लिखी गई। इल्तुतमिश का वजीर इसी पुस्तक में कहता है कि मुसलमान तो खाने में नमक के बराबर है, अगर हिंदुओं का जबरन धर्म परिवर्तन कराया गया तो ऐसी आग भड़केगी जो काबू में नहीं होगी। तो मोहम्मद जो जुनैदी है, जो जुनैदी है वो अच्छी खासी जो सीख है वो इल्तुतमिश को देता है। तो वही लिखा हुआ है इस बुक में। तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये बुक काफ़ी आती है, ज़्यादा अंदर का नहीं पूछा जाता, लेकिन इसका आ चुका है कि इस बुक में क्या लिखा हुआ है, तो पैगंबर साहब के बारे में है। और ये लाइन तो इतनी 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 ज़्यादा नहीं आई है। आगे बढ़ते हैं। मलिक सामी, अगला साहित्यकार, इतिहासकार। योग्यता के आधार पर इसको इसामी भी कहा गया है, यानी कि इतिहासकारों ने समकालीन जो बात के हैं उन्होंने इसको इसामी कहा अपनी योग्यता की वजह से। इसामी यानी कि योग्य व्यक्ति के लिए। अविवाहित, शादी नहीं हुई, मोस्ट इंपॉर्टेंट। मोहम्मद बिन तुगलक और अलाउद्दीन हसन बहमन शाह का दरबारी, यानी कि मोहम्मद बिन तुगलक का दरबारी था। जब उसने राजधानी चेंज की तब ये दक्षिण में आ गया और फिर उसी बीच तिलपत के पड़ाव में, जो दिल्ली में है, वहां पर इसके दादा इजुद्दीन खत्म हो गए और इस वजह से मोहम्मद बिन तुगलक से चिढ़ गया और दक्कन यानी दक्षिण में रहने लगा, दौलताबाद में। और वहां पर जब एक नया साम्राज्य कुछ समय बाद बना, बहमनी साम्राज्य इसके द्वारा, तो फिर मलिक सामी इसका दरबारी हो गया। तो कॉन्सेप्ट समझ में आया सभी को? कमेंट बॉक्स में बताएं। इसका पालन पोषण इसके दादा ने किया, इजुद्दीन ने, और इसकी राजधानी स्थानांतरण के समय तिलपत के तिलवत है, तिलवत के पड़ाव में मृत्यु हो गई और इसी वजह से ये मोहम्मद बिन तुगलक से काफी चिढ़ता था और काफी कुछ गलत इस पुस्तक में उसने लिखा है। फारसी में लिखी गई, इस समय में इसको लिखा गया। बहमन शाह का दरबारी था। फिरदौसी की शाहनामा के आधार पर पद्य में इसको लिखा गया और ये उसी को समर्पित से मतलब है, यह है अलाउद्दीन हसन बहमन शाह को समर्पित की गई थी ये बुक। इसी का दरबारी, इसी को किताब दे दी। गजनी के राज्य से उदय से लेकर बहमनी तक की स्थापना, यानी कि प्रांतों के बारे में भी लिखा है, यानी कि पहली बार एक पुस्तक जो प्रांतों के बारे में अच्छा बताती है। ये आपको रटना नहीं पड़ेगा, कॉन्सेप्ट इसको याद करिए कि कौन सी बुक है, कौन सा इतिहासकार है जो प्रांतों के बारे में अच्छी बातें बताता है, प्रांतों की गहरी जानकारी देता है, तो वो है मलिक सामी। इतना स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आगे देखते हैं।
हम्म। राजधानी स्थानांतरण के समय इसके दादा खत्म हो गए, तो बस इसी वजह से मोहम्मद बिन तुगलक को इसने दूसरा यजीद, यानी कि जो करबला वाला मैंने आपको बताया है, इस्लाम धर्म का उदय, जब मैंने एक वीडियो बनाई थी उसमें आपको यजीद जिसने करबला का युद्ध लड़ा और हुसैन को मारा था जो अली के पुत्र थे, तो वो आप देख लीजिएगा उसमें। तो यजीद से तुलना की है, मूर्ख नीच व्यक्ति का है। और अलाउद्दीन खिलजी की तुलना जब करते हुए कहा है अलाउद्दीन खिलजी बहुत बढ़िया था, जबकि मोहम्मद बिन तुगलक बहुत बेवकूफ बेकार व्यक्ति था। इस प्रकार का कोई तुलना वाली बात आ जाए तो वो है Malik Isami. Most important concept है यूजीसी नेट के लिए और बड़ी परीक्षाओं के लिए। मोहम्मद बिन तुगलक के लिए कहा इसने कि यह अत्याचारी सुल्तान संसार में अकाल उत्पन्न कर रहा है, यदि इस देश के सभी लोग संगठित हो जाएं और उस पर आक्रमण कर दें तो कोई आश्चर्य नहीं कि उसका सिर <coughs> मिट्टी में मिल जाए। तो यहां पर आप देखिए मोहम्मद बिन तुगलक के लिए बहुत गलत गलत इसने कहा और अलाउद्दीन खिलजी की काफी तारीफ की है। तो तारीफ के लिए मैंने यहाँ प्रशंसा बस वर्ड यूज कर दिया है, तो इसीलिए आप समझ जाइएगा। पुस्तक में भारत की भौगोलिक सुंदरता की भी बात है। नूर सिपेहर जो अमीर खुसरो की उसमें भी है और इसमें भी लिखा है, और ये लाइन बहुत आती है कि समृद्धि है महान उसकी जिसे कहते हैं मुल्क हिंदुस्तान, यह है वह उद्यान जिससे करता है रश्क फिरदौस भी, यानी कि ईर्ष्या करता है स्वर्ग भी इस भारत से कि ये सुंदर है। तो ये पंक्ति बहुत पूछी गई है, मोस्ट इंपोर्टेंट। ये किसने कही है ये पूछा जाता है। पहली बार चरखे का वर्णन इस किताब में है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट, फतूह सलातीन में। इसके अनुसार औरत वही अच्छी है जो चरखा चलाए, तो चरखा को लेकर भी ये लाइन कही गई है। अमीर खुसरो ने भी कुछ ऐसा ही कहा है, तो लगभग सेम से विचार थे दोनों के महिलाओं के बारे में। एकमात्र प्रामाणिक स्रोत नासिरुद्दीन महमूद के शासनकाल के अंतिम वर्षों का, जो मैंने आपको भी डायग्राम बना के दिखाया, तो अंतिम वर्षों में किस प्रकार आप इसका इतिहास जानेंगे नासिरुद्दीन महमूद का, क्योंकि कोई भी नहीं लिखता है, ये लिखता है। तो प्रश्न ये आ चुका है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर जल्दी से और आगे बढ़ते हैं। हम्म। प्रांतों का इतिहास बताती है बुक, आपको बताया जा चुका है, यानी कि जो बहमनी साम्राज्य है, प्रांत हैं, वो बताए गए इसमें। मेहंदी हुसैन ने इसका शाहनामा हिंद नाम से अनुवाद किया और इसे चमत्कारिक पुस्तक कहा। अगला व्यक्ति है इब्न बतूता। तो अब इब्न बतूता रह गया है, अब इसको अब हम ऐसा करते हैं कल देख लेते हैं, काफी कुछ हो गया, इतना आप study करिए। तो आपको class कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, और जो नए छात्र जुड़े हैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद व्यक्त करते हैं कि आपको ऑथेंटिक और अच्छी जानकारी मिली होगी, और जो भी चीज़ें हैं वो आपको बिल्कुल तरीके से और कॉन्सेप्ट वाइज आपको कहानियों के माध्यम से, डायग्राम के माध्यम से आपको बताई गई। तो class कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ। आज के लिए धन्यवाद। और कल इब्न बतूता और, और आगे भी अन्य इतिहासकार हैं उनकी study करेंगे। Thank you.